गांव के बाहरी क्षेत्र में एक छोटा सा फार्म था जहां बहुत सारे जानवर रहते थे। इनमें से दो प्रमुख थे, एक मुर्गी जिसका नाम था चंपा और एक तोता जिसका नाम था टिमसी। दोनों की दोस्ती बहुत गहरी थी, लेकिन उनकी सोच में बहुत अंतर था। चंपा बहुत मेहनती और ईमानदार थी, जबकि टिमसी थोड़ा चालाक और शरारती था। एक दिन फार्म के मालिक ने घोषणा की कि जो जानवर सबसे अधिक अंडे देगा उसे विशेष इनाम मिलेगा। चंपा बहुत खुश हुई और उसने अंडे देने के लिए जी जान लगा दी। दूसरी ओर टिमसी ने सोचा कि मेहनत करने से बेहतर है कि चालाकी से काम निकाला जाए। टिमसी ने एक योजना बनाई। उसने चंपा को दोस्ती का भरोसा दिलाया और कहा, तुम अंडे देती रहो और मैं उन्हें मालिक के पास पहुंचा दूंगा। इस तरह तुम अपने काम पर ध्यान दे सकोगी और मैं इनाम को तुम तक पहुंचा दूंगा। चंपा को टिमसी पर भरोसा था, इसलिए उसने यह स्वीकार कर लिया। टिमसी ने चंपा के अंडों को लेकर मालिक के पास जाना शुरू किया, लेकिन उसने सोचा कि क्यों न इनाम खुद ले लिया जाए। उसने अंडों को बेचकर पैसे कमाने शुरू कर दिए और मालिक को बताया कि चंपा ने एक भी अंडा नहीं दिया। चंपा को कुछ समय बाद शक हुआ कि क्यों मालिक उसे बधाई नहीं दे रहा था। उसने टिमसी से पूछा, तुम मालिक से क्या कहते हो? टिमसी ने हंसते हुए कहा, तुम्हारे अंडे मैं बेच देता हूं ताकि हम दोनों पैसे कमा सकें। चंपा को यह सुनकर गुस्सा आया। उसने सोचा कि अब टिमसी को सबक सिखाना चाहिए। उसने बाकी जानवरों से बात की और टिमसी की चालाकी का खुलासा किया। सभी जानवर मिलकर मालिक के पास गए और उसे पूरी कहानी बताई। मालिक ने टिमसी को पकड़ा और उसे फिर कभी फार्म पर न आने का आदेश दिया। चंपा को उसके मेहनत के लिए इनाम मिला और उसने इनाम को बाकी जानवरों के साथ बांटा। उन्होंने पार्टी की और टिमसी की चालाकी पर हंसते हुए कहा, कामचोरी से कुछ नहीं मिलता, मेहनत ही सच्ची सफलता का राज है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि मेहनत और ईमानदारी का कोई विकल्प नहीं है। चालाकी से आप थोड़ी देर के लिए सफल हो सकते हैं, लेकिन अंत में ईमानदारी की जीत होती है।